लाइफ न्यूस खबर तो पक्की है लोग के लिए कुछ नहीं कोई किया हम लोग गये दर्वाजा खट खटाने के लिए कोई नहीं देखा और लोग है उसे बात करते हैं कि पपूज आदब से आपसे कैसे संपरक है कहां के रहने वाले हैं और पपूज आदब जी से मेरा रिष्टा 35 साल से सिंहसवर सजाओ निर्दलिये विधायक लड़े तो घोड़ा पर चड़ते थे आहम बालू के रेद पर मुरसाइगी से उनक काईट से एक तरफा एक तरफा के जिए आप र 가지 रिकारड 드याल रूर्ट मतां म१ा यह अगर दोसलाग हमात्युंप पच्राइब पांच राख से जीतए खाला अगर दोसलाग मतार्ग हुआ to apply राव्किया लाजब अनिया पार प्फीज पंपनिय हमने सुरु लाद कर अरे इस बार पुरे देश नहीं फिस्कू को इत मैसेज जाएगा जो राज कमार लोग इसी में बैच के टिकट बाट के सोच रहे हैं कि हमारा बोट बेंक है और हमें बोट मिल जाएगा उनलों की जो यह भांती है जो इस बार यहां की जन्ता खत्म दर रही है भारत में एक मात्र लोक सेवक के रूप में अपनी पहचान अस्थापित करने वाले मानिय पप्पु यादव जी के प्यार ने हम लोगों को पुर्णिया खेच कर लाया पुर्णिया आने से पहले पुर्णिया से आपकी कुछ संपर्क है या पेस टू पेस मुलाकात है अभी तक मुलाकात नहीं हम लोग परचार कर रहे हैं अपनी गाड़ी अपना होटल अपना पैसा अपना खाना क्या पात है अफ़ लोग करते हैं तब लालोजादयों का माई समीकरन है ना माई से अब मुकेश श्यानी आया है मतलब समझ ए मतलब अब जो है म म से मुसलिम नहीं है उनके साथ मुकेश जी मिल गए ना उनको लग रहा कर हमारा पॉर्णिया में एक बात बताए क्या मजबूरी थी के पकु यादब जी को गठबन्दन का पार्ट नहीं बनाए गिया क्या यही तो मैं तेजस्वी जी सब पूछना चाहता हूँ आप उनकी क्या मजबूरी थी जब सारा सीट बटवारा होने के बाद 26 सीट जब आरजी जी लिए जब मुकेस्था नहीं आए तो उनको तीन सीट दे दिया जब यहीं मैं लाना चाहरा था आपने वही परशन किया संभू जी का असर तो कुछ दिखी रहा पर तो मैं आपको बता दू कि यह 26 सीट ले लेने के बाद और बड़ी बात बताता हूँ परत्याशी घोसित कर देने के बाद उन्होंने अपने परत्याशी को खेंच लिया और तीन सीट मुकेस्था जी को दे दिया यह गटबंदर भी मजबूत नहीं हुआ इतना समय आपको मुकेस्थी से बात करने में लग गया बिधान सभा को याद कीजिए जब पत्रकार वारता के समय ही मुकेस्थानी उठके भाग गयते हैं बोले हमारे पीट पे छूरा मारा गया है तो लोग भूल जाते हैं हम लोग राजनीती करत राइंगे ये इस नेचर के हैं नहीं पपु जी नाते हैं के लालो जी को आपना बढ़ा नहीं पना बढ़ा मानते हैं लेकिन लालो जी को सोचना चाहिए था पपू यादा वो जन पिरिये are सबहों के दिलोंसे राज कर ने वाला नेता है वहीए इनको कभ से सासंमान अंग गुम के पूरा देख रहा हूँ एक दम किलियर जीत रहे हैं एक एक अस्पस्ट कीजिए लोग कर रहे हैं कि आपकी बिहार में तो जाती धर्म के अनुसार चुनाव होता है यहां जाती धर्म नहीं है ना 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 यहां जाती धर्म पपूयादब जी ने तमाम लोगों को बस से लाया था तो जाती धरम देखा था क्या किसको नहीं लाया था सिर्फ बोल दो बिहार का हुआ चै पुर्निया भी नहीं देखा था रही है बैकती तो जाती धरम छेतर भाशा सबसे उपर की सोच रखने वाला है बिहार के बोल दो और मैं तो कहता हूँ दिल्ली में जब ये थे संसर तब के लोग और नहीं थे तब की बात बता हूँ बीमार है पहुंच गया ले जाओ किसी के घर में कोई घटना घट गई ले जाओ आर्थिक सहयोग और एक सामाजिक किसी को दिलासा देना हो हिम्मत देना हो पपू यादव हमेशा खड़े नजर आए कहीं आग लग जाए तो पपू यादव डूब जाए रहे हां का डिप्टी सीम भी अगर फंस जाए तो भी पपू यादव वो तस्वीर भूल गए है क्या लोग जब शुशील मोधी जी हाप पैंट में घूम रहे थे तो सहारा दे में गए तेजस्वी जी आरना पर चार में गए और यहां कटियार का भी सम्मिया जी को बला लिया शकील अहमद खान जिनका इस बार चुनाओं में निकल जाएगा जान कांग्रेस के बड़े लंबे नेता हैं नहां आदेखा होगा आप लोग ने कदवा के बिधायक कदवा में बोट डलवाने रहें यहां आ रहें परचार करने महबूब साब CPIML वो बलरामपूर के भी धायक है माले के माले परत्याशी जहां लर रहा है वहां जाए चुनाओं परचार करने यहां आ रहें पपू जी को हराने कल भी आये हुए थे आपको पता ने खदेरा जो है कि नहीं चलाए कि नहीं आप लोग खदेर जो दिया गया इतनी वड़ी ब्यजती के बाद भी आज भी मैं अपील करता हूं तेजस्वी आदव जी से अपने परत्याशी को कहिए घर में बैटे है और एलान कर दिजे को जिता दो आज भी उनको यह कर लेना चाहिए समय से पहले इसको कहेंगे राजनीती और अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो यह मान लएंगे कि वो राजनेता नहीं है दो अजार पचीस में अब वो सपना न देखें क्योंकि इम्तहान यहां 24 में होना है पुरा बिहार परवावित हो गया पपू यादव जी के साथ जो घटना घटी है उससे बिहार के 40 सीट परवावित हो चुकी है हर वेक्तिय का पूछ रहा आते जस्वी यादव जी से क्या आपने ऐसा क्यूं किया करें कि यहां को यांदव जन्ता कर लग तरफ और यह जान ली कि पूरी उमीद है आभी पत्रकार हाँ आप देख रहे हो होगे जहां भी जा रहे होंगे तो हर पपू जादा है यह जरूंट कहें गे की रिकाड जीज़ों हम तो भजपुर से आ आ रहा से अरा चीज़ाय जो चुना हो रहा है ना खासकर के बिहार में पुरे देशे में हो रहा है अभी एक जो पुपू जादव हैं बिहार में तो कम से एक बैक्ति हैं जो जनता जनारदन के लिए राजित कर रहे हैं और जो लोग हैं अधिकाउन से लोग उब्यावसाय खोल दिया हैं अच्छा करता है पटना पूरी तोर से डूब रहा था भार्ति जनता पार्टि के सुशिल मोधी अपना घर छोड़के भाग रहे थे नेता विपक्स तेविच्टेश्वी यादो घर छोड़के भाग रहे थे और वहां पानी में घुच करके एक ही ब्यक्ति जो नहीं हाल करके फशे हुए थे उत्तर पिहार की सरकार ने हाथ उठा लिया कि मेरे पास कोई साधन उन बच्चों को मंगाने के लिए एक ही सक्षक्ति पूरे देश में खड़ा हुआ उसने कहा कि मैं भेज रहा हूं अपनी जमीन बेज करके और प्राज कोटा से बच्चों को बुलाय लोग सभी जाती के लोग हर वर्ग के लोग पप्पू यादव के लिए आज मिछावर है और ठाड़ी मतों से जिराने का काम करने जा रहे हैं और यहां से बहुत बहुत ही गिंती नहीं हो पाई प्पू यादव गिआ में लीडर पंता करता है अब वहारे समाज में नेता अगर हमको बोलता है ठीक है तो पपुचादब का बदोलत है पपुचादब का देन है आज हम आपके चैनल को चैनल के मादें से फता देना चाहते हैं आपको यह लालूजादब के पड़ीबार दिर्राष्ट के पुत्र जो है उसका नाम नहीं लेंग यहां युज चाहता है आप अब बने मीशना को क्या आप लोगों को मैसेज देने के लिए पुर्णया समाथ को मेशनले मेशनीके देगा पुत्र दंगा करवाएका पुर्णिया में हमें मालूम है हम बताना चाहते हैं आप समों को और यह ख़बर तौह वह रवार शोशता पहले चलना चाहिए, आप सबों से आवन करता हूं साथियों, क्यों? कि पपुजादब के लोग, पपुजादब घर-घर में है, घर-घर में परनामपुर्णिया का यात्रा पहुंच चुका है, इसके जो है, जो है, बिहार के पुखला गए है, बिहार के पुखला गए है, आप पुखला गए है, बिजादब के पुखला गए है, बिजादब के अपने रिश्टा है, क्या रिस्ता है कि आपको? अब आतने परचार के लिए नहीं गया, आईशा भी आईशा नेता, इतना सर अलसो भाव का अब आएशा को लगता है कि इस तरह से उनके परटी जो लोग यहां पर आ रहा है, पुणिया में कैम्पार दिया, क्या है, इसके अधाति के बार, इस तरह से पकुर्यार्ण शेट के रख नहीं है, पकुछ अधुना में, परोना में, आपर जान को जोखें के मृट्पार के, अधिया के पार के रिख दोगांवारा जटे दोगा मिश्वार नहीं कोई नहीं हुआ है नेता पहले सुभाज चन्द बोस लाल बादूर सास्ट्री से यह लोग अपना कुर्बान करके नेतागिरी इन लोगों के रास्ते पर पपु यादो जी के बोल चल ले हैं पकि यह नेता तमको तमासा दिखाई देते हैं जो आज करके नेता हैं वो अपना पनाने के लिए हैं लेकि पपु यादो जी अपना पनाने के लिए नहीं हैं पबलिक के सेवा के लिए नेतागिरी नेतागिरी भाव से नहीं सेवा भाव से रहते हैं सेवा करते हैं हम तो जी देखते हैं कि चार बजी भोर में बाहर उख ख झाल झाल